कंपनी फॉर्म करने के बारे में सोच रहे हैं? अगर हाँ, तो क्या जानते हैं इसका procedure? Hello and welcome back to this channel Padhaku Log. आज की इस video में हम डिटेल वे में डिस्कस करेंगे कि एक कंपनी फॉर्म कैसे होती है। पूरा का पूरा प्रोसीजर स्टेप वाइज डिस्कस होने वाला है इसी एक पर्टिकुलर video में। सो, कंपनी खोलने के बारे में सोच रहे हैं या कंपनी से रिलेटेड कोई एग्जाम लिखने के बारे में सोच रहे हैं, ये video आपके काम का है। चलिए शुरू करते हैं।
ये सबसे इम्पॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है क्योंकि इसमें हम जानेंगे कि कंपनी का Formation किस प्रकार से होता है। तो देखिए, सबसे पहले तो कोई इंसान होगा जिसके दिमाग में ये ख्याल आएगा कि मुझे कंपनी फॉर्म करनी है। अब इस इंसान को भी हमने नाम दिया हुआ है, इसको हम बोलते हैं प्रमोटर, क्योंकि ये कंपनी की इनकॉर्पोरेशन का बीड़ा उठाता है। अब जैसे ही इसके दिमाग में ये आइडिया आया कि कंपनी फॉर्म करनी है, इसने कांटेक्ट किया एक गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन को जिसका नाम है ROC, that is registrar of companies. Her state में पाई जाती है, हर स्टेट की अपनी खुद की एक आरओसी होती है जो कि गवर्नमेंट द्वारा बनाई जाती है ताकि कंपनीज के जितने भी अफेयर्स होते हैं उनको ये मैनेज कर सके। तो हमने कांटेक्ट किसको किया, आई I mean mean, ये प्रमोटर ने कांटेक्ट किसको किया, आरओसी को। आरओसी ने बोला कि भाई साहब एक फॉर्म लगेगा। तो हमने पूछा कौन सा फॉर्म लगेगा? इन्होंने बोला आईएनसी 32 नाम का एक फॉर्म है जिसको हम SPICE के नाम से भी जानते हैं क्योंकि ये मसाला ऐड करता है लोगों की ज़िंदगी में। तो ये SPICE फॉर्म आपको फाइल करना पड़ेगा। हमने बोला बस इतना ही? तो उन्होंने बोला बेटा इतना भी आसान नहीं है, इसके साथ लगती हैं कुछ अटैचमेंट्स। उन अटैचमेंट्स के बारे में मैं डिटेल में आपको बाद में बताऊंगी। बट एक बार आप ये फॉर्म फाइल कर देते हैं और आरओसी उसे अप्रूव कर देता है तो आरओसी अपनी तरफ से जारी करता है एक सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन। ये एक इकलौता एविडेंस होता है जो प्रूव करता है कि आपकी कंपनी फॉर्मली एग्जिस्टेंस में आ गई है। इस पे लिखा होता है एक आइडेंटिफिकेशन नंबर जिसे हम बोलते हैं सिन। ये होता है कॉर्पोरेट का आइडेंटिफिकेशन नंबर। देखिए, जैसे आप पैदा होते हैं, स्कूल में एडमिशन लेते हैं तो आपको रोल नंबर मिलता है जिसकी वजह से आपकी पहचान होती है। कंट्री में सिटीजन बनते हैं तो आपको आधार नंबर इशू होता है, अगेन आपकी पहचान के लिए। तो कंपनी बोलती है मुझे भी एक ऐसी पहचान चाहिए, तो कंपनी को हमने क्या इशू कर दिया, सिन। तो जिस प्रकार इंसान का आधार कार्ड होता है, आधार नंबर होता है, उसी प्रकार से कंपनी का होता है सिन, कॉर्पोरेट आइडेंटिफिकेशन नंबर।
एक बार सिन मिल गया, सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन इशू हो गया, तो कंपनी आ जाती है एग्जिस्टेंस में और कंपनी फॉर्म हो जाती है। This is that simple. Yes, एक बार रिवाइज कराऊं तो सबसे पहले एक प्रमोटर होगा जिसके दिमाग में आइडिया आया होगा कि कंपनी फॉर्म करनी है। वो कांटेक्ट करेगा आरओसी को, that is registrar of companies को। रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज बोलेंगी कि SPICE फॉर्म ले आइए, आईएनसी 32 ले आइए अटैचमेंट्स के साथ। जब वो एक बार उसे चेक करेगी, अगर कोई गलती निकली तो ऑब्वियसली वापस करेगी, आपको वो मिस्टेक क्लियर करने के लिए बोलेगी। लेकिन अगर कोई गलती नहीं मिली तो अप्रूव करके आपका वो फॉर्म आपको इशू कर देगी सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन। और सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन एक एविडेंस होता है कि कंपनी एग्जिस्टेंस में आ गई है। इस सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन पे लिखा होता है SIN, that is corporate identification number, जो कि कंपनी की एक्सक्लूसिव पहचान होती है। और ये आ जाए तो ऐसा लगता है कि कंपनी फॉर्म हो गई है। अब मैंने जैसे आपको बताया कि आईएनसी 32 अकेला नहीं जाता है, इसके साथ कुछ अटैचमेंट्स जाती हैं, कुछ एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट्स जाते हैं। वो क्या-क्या होते हैं हम वो जानते हैं। सबसे पहले तो ये बोलते हैं कि कंपनी के जो सबसे दो इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स होते हैं, that is M O A and A O A, दोनों ही आपको यहाँ पे क्या करने पड़ेंगे, फाइल करने पड़ेंगे। वो भी क्या, सारे सब्सक्राइबर्स द्वारा साइन करवाए हुए। तो आपको ये दोनों ही डॉक्यूमेंट्स आरओसी को सबमिट करने पड़ेंगे, जिस पे आप सारे ही सब्सक्राइबर्स का क्या लेंगे, साइन लेंगे। अब ये सब्सक्राइबर्स कौन होते हैं? ये वो लोग होते हैं जिन्होंने आपसे शेयर्स परचेज किए हैं इनिशियली। तो इनिशियल शेयर होल्डर्स को हम सब्सक्राइबर्स का नाम देते हैं। इसके अलावा जाती है एक डिक्लेरेशन जो कि C A, C S, C M A, advocate किसी के भी द्वारा हो सकती है, जिसमें वो मेंशन करते हैं कि एक्ट और रूल्स में जितने भी कंप्लायंसेस लिखे हुए थे कंपनी इनकॉर्पोरेशन के, हमने वो सारे कंप्लाई किए हैं। होता है तो ये कंपनी के बिहाफ पे ही है एक डॉक्यूमेंट, लेकिन डिक्लेरेशन हम C A, C S, C M A और एडवोकेट से ही ले सकते हैं। तो ये लोग डिक्लेयर करेंगे कि हाँ जी, एक्ट में जो जो लिखा हुआ था, रूल में जो जो लिखा हुआ था, हमने वो सारी चीज़ों को कंप्लाई किया है। इसके अलावा डायरेक्टर्स का डिक्लेरेशन जाता है, जो भी इनिशियल डायरेक्टर्स बनते हैं कंपनी के, जो बोलते हैं कि हाँ हम संभालेंगे मैनेजमेंट इस कंपनी की, उनके द्वारा एक डिक्लेरेशन दिया जाता है कि उनको कंपनी से रिलेटेड किसी भी ऑफेंस में कन्विक्ट नहीं किया गया।
देखिए, कोई भी ऐसा इंसान जो कन्विक्टेड होगा, जिसके ऊपर केस चल रहा होगा, जिसने धोखाधड़ी की होगी, उसको क्यों ही कंपनी मौका देगी या क्यों ही आरओसी मौका देगी नई कंपनी स्टार्ट करने का। तो ऐसे में डायरेक्टर्स का एक डिक्लेरेशन होता है कि भैया उनको कन्विक्ट नहीं किया गया किसी भी ऑफेंस में, स्पेशली वो ऑफेंसेस जो कि कंपनी से रिलेटेड थे। एंड इसके अलावा आपको एक एड्रेस देना पड़ता है जो कि बेसिकली होता है कॉरेस्पॉन्डेंस के लिए। मतलब अगर मान लीजिए आरओसी को कोई डॉक्यूमेंट भेजना है तो वो कहाँ भेजेंगी, कोई एड्रेस तो होना चाहिए ना उनके पास, तो वो एड्रेस की इंफॉर्मेशन आपको देनी पड़ती है। देन आपको बताना पड़ता है हर एक सब्सक्राइबर के पर्टिकुलर्स के बारे में, उनका नाम, उनके माता-पिता का नाम, वो कितने शेयर्स होल्ड कर रहे हैं, उनका प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी, वो कहाँ रहते हैं, ये सारी बेसिक इन्फॉर्मेशन जो कि शायद आप कॉलेज में एडमिशन लेते हुए फाइल करते होंगे, बस वही सब आपको भेजनी पड़ती है आरओसी को कंपनी के आईएनसी फॉर्म के साथ। इसके अलावा जो फर्स्ट डायरेक्टर्स होते हैं, अब आप बोलेंगे फर्स्ट डायरेक्टर्स कौन होते हैं मैम, तो फर्स्ट डायरेक्टर्स वो डायरेक्टर्स होते हैं जो इनिशियली कंपनी जब शुरू होती है तब डायरेक्टर बनते हैं उस कंपनी के। तो फर्स्ट डायरेक्टर्स की पर्टिकुलर्स आपको सबमिट करनी पड़ती है अलॉन्ग विथ उनका प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी। तो इनका भी प्रूफ जाता है और सब्सक्राइबर्स का भी प्रूफ जाता है। एंड लास्टली आपको कंसेंट दिलवानी पड़ती है डायरेक्टर्स की कि उन्हें कोई परेशानी नहीं है उस पर्टिकुलर कंपनी का डायरेक्टर बनने में। अब ऐसा क्यों, ये क्यों भेजा जाता है? इसलिए किया जाता है क्योंकि पास्ट में कुछ ऐसे एक्सपीरियंसेस हुए जिसमें लोगों को पता ही नहीं होता था कि उनका नाम तो डायरेक्टर्स की लिस्ट में एडेड है किसी पर्टिकुलर कंपनी के। तो गवर्नमेंट ने क्या किया, एक ऑब्लिगेशन ही बना दी कि हर वो इंसान जो कि फर्स्ट डायरेक्टर बनता है या फिर डायरेक्टर्स की लिस्ट में ऐड होता है, उसे कंसेंट देनी पड़ती है कंपनी को कि भैया हमें कोई दिक्कत नहीं है इस कंपनी का डायरेक्टर बनने में। तो मोटा-मोटा देखा जाए तो ये सारी अटैचमेंट्स जाती हैं इस पर्टिकुलर फॉर्म के साथ। कौन-कौन सी? कंपनी के charter documents, that is MOA, AOA, और उस पर भी साइन रहेगा सारे सब्सक्राइबर्स का। इसके अलावा CA, CS, CMA, advocate, किसी भी इंसान से एक डिक्लेरेशन, सारे रूल्स और सारे एक्ट के प्रोविजंस को कंप्लाई किया गया है। उसके अलावा डायरेक्टर का एक डिक्लेरेशन कि उनको किसी भी ऑफेंस में कन्विक्ट नहीं किया गया है, उनको सज़ा नहीं मिली हुई है, एंड एक एड्रेस जिस पे कोई भी अगर लेटर भेजा जाता है आरओसी द्वारा या कोई भी इंफॉर्मेशन भेजी जाती है आरओसी द्वारा तो वो पहुंच पाए। इसके साथ सब्सक्राइबर्स के पर्टिकुलर्स जाते हैं, डायरेक्टर्स के पर्टिकुलर्स जाते हैं प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी के साथ, एंड लास्टली डायरेक्टर्स का कंसेंट लेटर। अब एक बहुत बेसिक चीज़ है, वो ये है कि कितने लोग मिलके कोई कंपनी शुरू कर सकते हैं।
देखिए, टाइप्स ऑफ कंपनी में हमने पढ़ा कि बहुत अलग-अलग प्रकार की कंपनीज होती हैं। तो हर वो कंपनी शुरू करने से पहले हमें कितने लोगों को साथ लेना पड़ता है, कितने लोगों को मिनिमम मेंबरशिप देनी पड़ती है, तो उसके बारे में पढ़ते हैं हम। ये बोलते हैं कि अगर आपको एक पब्लिक कंपनी शुरू करनी है, मतलब you want to start a public company, आपको मिनिमम सात लोगों को मेंबरशिप देनी पड़ेगी। मतलब सात लोग आएंगे, शेयर्स परचेज करेंगे, इनिशियल सब्सक्राइबर्स बनेंगे या फिर शेयर होल्डर्स बनेंगे, और वो लोग मिलके क्या शुरू कर सकते हैं, एक पब्लिक कंपनी शुरू कर सकते हैं। अब अगर आपका क्वेश्चन है कि मैम चार ही अरेंज हो पा रहे हैं, बाकी नहीं हो पा रहे हैं, तो बेटा ऐसे सिनेरियो में आप पब्लिक कंपनी नहीं खोल पाएंगे। पब्लिक कंपनी खोलनी है तो मिनिमम सात लोगों को तो लाना ही पड़ेगा। तो किसी भी पब्लिक कंपनी को शुरू करने से पहले कितने मेंबर्स की रिक्वायरमेंट होती है, सेवन पीपल की। अगर आपको शुरू करनी है एक प्राइवेट कंपनी, तो उसके लिए आप शुरुआत कर सकते हैं सिर्फ दो लोगों से, दो और दो से ज़्यादा लोग मिलके एक प्राइवेट कंपनी शुरू कर सकते हैं। अब आप बोलेंगे मैम मैं तो सिंगल हूँ, मैं क्या करूँ, मतलब मेरा तो कोई नहीं है साथी जिसको मैं मिला के प्राइवेट कंपनी खुलवा सकूँ। तो बेटा गवर्नमेंट ने रिसेंटली आपके लिए भी एक ऑप्शन निकाला है, and that is one person company. जो एक इकलौता इंसान अपनी खुद की कंपनी खड़ी करना चाहता है तो वो वन पर्सन कंपनी खोल सकता है। सो, क्या पढ़ा हमने कि एक इंसान है तो ओपीसी खोल ले, दो इंसान है तो प्राइवेट कंपनी खोल ले, और पब्लिक खोलनी है तो मिनिमम सात लोगों को साथ में लाना पड़ेगा। तो ये हो गया हमारा क्या, minimum people required for forming a company. चलिए इस वीडियो में सिर्फ इतना ही।
आई होप आपको ये पूरी वीडियो बहुत अच्छे तरीके से समझ में आई है और आपको पता चल गया है कि कंपनी की फॉर्मेशन किस तरह से होती है। नाउ अगर आपको वीडियो पसंद आई ही है तो hit the like button, channel को सब्सक्राइब कीजिए और हमें फटाफट Instagram और Facebook पे फॉलो कर लीजिए ताकि आप तक बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी ईजिली पहुंच सके। Thank you so much for watching this video.